जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 नवंबर और 12 नवंबर 2021 के कुंभ राशि फल के बारे में। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, क्या योग बनेंगे, ग्रहों की युति से क्या योग होगा और उसका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे सब कुछ विस्तार से। आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में, आपकी शिक्षा कैसी रहेगी, व्यापार कैसा चलेगा, नौकरी में किस तरह के परिवर्तन या किस तरह का आपका दिनचर्या रहने वाली है, आपके प्रेम जीवन में आज के दिन क्या होने वाला है, आपका स्वास्थ्य कैसा रहेगा, आपका जो पारिवारिक जीवन है वहाँ कैसी स्थितियाँ होने वाली हैं, तो ये सब कुछ हम इस वीडियो में विस्तार से जानेंगे, इसीलिए वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए पहले हम इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग इनके बारे में जान लेते हैं। 11 नवंबर का दिन, ये गुरुवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि सुबह तक और श्रवण नक्षत्र रहेगा। इस दिन गण नाम का योग बनेगा जो कि सुबह छः बजकर तैंतालीस मिनट तक है। उसके बाद वृद्धि नाम का योग बनेगा। चंद्रमा मकर राशि में बैठे हुए हैं, दो ग्रहों के साथ, शनि और गुरु के साथ त्रिग्रही योग बना रहे हैं। ये सुबह तक ही रहेंगे यहाँ। सूर्य तुला राशि विशाखा नक्षत्र में है ही। अब इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर तैंतालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। 12 नवंबर का दिन शुक्रवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की नवमी तिथि है, सुबह तक है। घनिष्ठ नक्षत्र रहेगा इस दिन और चंद्रमा राशि बदलकर कुंभ राशि में यानी आपकी लगन में आ चुके हैं। सूर्य तुला राशि और विशाखा नक्षत्र में है। इस दिन रवि योग भी रहेगा और अभिजीत मुहूर्त होगा सुबह ग्यारह बजकर चवालीस मिनट से दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट तक। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति। अब इसी के आधार पर जानेंगे ये दो दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है। चंद्रमा की स्थिति दो भावों में है, एक तो आपके बारहवें भाव में है और एक आपकी लगन में बैठे हुए हैं चंद्रमा। तो 11 नवंबर का दिन कैसा होगा? 11 नवंबर के दिन आप किसी दान पुण्य के काम में सहभागिता ले सकते हैं, जिससे आपको मानसिक शांति मिलेगी। जिन लोगों ने कहीं निवेश किया हुआ था, आज के दिन आपको आर्थिक रूप से सावधानी रखने की आवश्यकता होगी। आपके परिचित लोगों से आप या व्यक्तिगत अपनी बातें उनसे बांटने से बचना होगा। अपनी व्यक्तिगत बातें किसी के साथ आज शेयर ना करें जिन्हें आप कम समय से जानते हैं, ऐसे लोगों के साथ बिल्कुल भी शेयर ना करें।
अपने सहकर्मियों और वरिष्ठों के पूरे सहयोग के चलते आपका जो कामकाजी जीवन है वो रफ्तार पकड़ेगा। आप अपने आत्मविश्वास का फ़ायदा उठाएं, बाहर निकलें, कुछ नए संपर्क और दोस्त बनाएं, कुछ नई चीज़ों को जानने की कोशिश करें। अपनी ज़रूरतों की हर चीज़ की आप उनकी तरफ आप ध्यान दे सकते हैं। व्यस्तता भरा दिन तो ये आपके लिए रहने वाला है, लेकिन आप अपने काम को लेकर बड़े एकाग्र रहेंगे और अपने काम को बड़े उत्साह के साथ करेंगे। आपकी लगन और आपका उत्साह आपके सारे कार्यों को पूरा करने की प्रेरणा देगा। बिना किसी गलती के अपने कामों को पूरा कर पाएंगे। और किसी काम में जल्दबाजी करने से बचें, जल्दबाजी में कार्य ना करें। एक समय पर एक काम करें, एक साथ कई काम ना पकड़ें। एक समय पर एक काम निपटाएंगे तो वो काम सही तरीके से निपटेगा और उसका लाभ भी आपको मिलेगा। आप अपने आसपास के लोगों के लिए आज एक मिसाल कायम कर सकते हैं। कुछ ऐसी चीज़ों से जुड़कर या कुछ ऐसे विचारों को व्यक्त करके, कुछ ऐसे, कुछ ऐसे काम करके उन्हें प्रेरणा दे सकते हैं। आज दोपहर ढाई बजे से और साढ़े चार बजे तक का समय आपके लिए बहुत भाग्यशाली है। अपनी कार्य को सोच समझ कर निर्धारित कीजिए और उन्हें आप सोच समझ कर कीजिए। पॉजिटिव एनर्जी आपको देखने को मिलेगी। और अगर आपके लिए कोई इम्पोर्टेंट काम है तो उसके लिए आप सफ़ेद रंग के वस्त्र ज़रूर धारण करें। सफ़ेद वस्त्र में आप कुछ भी ले पहन सकते हैं या आप एक रुमाल ही रख लें, लेकिन सफ़ेद रंग आपके पास वस्त्र ज़रूर होना चाहिए। अगर आप किसी इम्पोर्टेंट काम के लिए जा रहे हैं तो आपको कोई ना कोई खुशखबरी ज़रूर मिल सकती है। रोज़मर्रा के काम जो डेली इनकम वाले लोग हैं उनके लिए आज फ़ायदे के योग हैं। सामाजिक कार्यों में भी ज़्यादा जुड़े रहेंगे, सफलता मिलने का है। खास लोगों से अच्छे संबंध भी बनेंगे और अपने दोस्तों के साथ किसी कार्यक्रम पर भी जा सकते हैं, कहीं जाने की योजना भी बना सकते हैं। लव लाइफ की बात करें तो लव लाइफ में सावधानी रखनी है, लव लाइफ ठीक नहीं रहेगी। आज दोनों के बीच में किसी तरह की गलतफहमी पैदा हो सकती है, कोई ना कोई बेवा बिना वजह की समस्या आ जाएगी जिसका असर आपकी सोशल इमेज पर होगा, तो उसका अपनी इमेज का आपको ध्यान रखना है। पारिवारिक जीवन अच्छा है, विवाहित जीवन भी आज के दिन आपका अच्छा रहेगा। अब हम बात करेंगे 12 नवंबर के बारे में। 12 नवंबर चंद्रमा आपकी लगन में आ चुके हैं। लगन में चंद्रमा है तो व्यक्तित्व को सबसे अधिक प्रभावित करेंगे, क्योंकि लगन में आए चंद्रमा व्यक्तित्व को प्रभावित करते हैं। तो आज आपके लिए कुछ सकारात्मक प्रभाव जरूर होने वाले हैं। मन खुश रहेगा और आप अपने कुछ अच्छे रिश्तों के साथ खुशी मनाने वाले हैं।
आज के दिन आप अपना काम पूरा करने के लिए हर तरीका अपना सकते हैं। बहुत बिजी रहेंगे, लेकिन बिजी होने के बावजूद दिन बहुत अच्छे से बीतेगा। पैसों के लिहाज से भी आज का दिन अच्छा बना रहेगा और कुछ लोगों के लिए ये दिन नौकरी पाने का होगा। नई आपको कोई नई नौकरी आज मिल सकती है। ज़्यादातर लोगों के लिए ये 12 नवंबर का दिन पॉजिटिव रहने वाला है। परिवार में छोटे लोगों से मदद मिलने के योग हैं। कार्यक्षेत्र में, बिजनेस में धन लाभ के योग बन रहे हैं। पदोन्नति के साथ सम्मान भी मिल सकता है। संतान के मामले में अगर किसी चीज़ को लेकर टेंशन थी, यानी उसकी शिक्षा की ही टेंशन थी, कहीं एडमिशन की टेंशन थी, उनके करियर को लेकर टेंशन थी, तो वो टेंशन खत्म होगी। इससे आपको आज मानसिक शांति मिलेगी। कुंभ राशि के जो जातक रिलेशनशिप में हैं, उनका आज किसी से झगड़ा हो सकता है। किसी से यानी प्रेमी से आज झगड़ा हो सकता है, तो उनको ध्यान रखना है। इस राशि के जो विवाहित लोग हैं उनके लिए आज का दिन अनुकूल बना रहेगा और साथ में आपका जो पारिवारिक जीवन है वो भी अनुकूल बना रहेगा। व्यक्तित्व के ऊपर आज ज़्यादा ध्यान देंगे, सजने संवरने पर, अपनी लुक्स पर, किस तरह से आप दिख रहे हैं, अच्छा दिखना चाहेंगे, अच्छे कपड़े पहनेंगे, यानी खुद को बेहतर बनाने की हर संभव कोशिश करेंगे। तो अपने ऊपर आज आप काफ़ी ध्यान देने वाले हैं और अच्छा है, जब आप अच्छे दिखते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस लेवल हाई होता है और अगर कॉन्फिडेंस बढ़ता है तो आपको ऐसे ही रहना भी चाहिए और अपने लिए ये सभी चीज़ें आपको करनी चाहिए जिससे आपका कॉन्फिडेंस बढ़े। जब आपके अंदर इतनी एनर्जी होगी तो आप हर कार्य में उपलब्धि प्राप्त कर सकते हैं। अब उपाय की बात कर लेते हैं। उपाय क्या करना है आपको? तुलसी के पौधे पर शाम के समय दीपक ज़रूर जलाना है, एक घी का दीपक ज़रूर जलाना है। लव लाइफ दोनों ही दिनों में अच्छी नहीं है, इससे लव लाइफ रहेगी, वरना बेकार की मानसिक टेंशन आपको होती रहेगी। और 12 नवंबर के दिन जो आपके लिए शुभ समय होगा वो शाम को 4 बजे से 5 बजे तक के बीच में होगा, कोई भी शुभ कार्य करने के लिए। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।